So hey everyone, welcome to my channel and today we are looking main verb and helping verb. तो आज हम लोग देखेंगे कि Main verb क्या होते हैं और Helping verb क्या होते हैं। तो सबसे पहले हम लोग देखेंगे कि सेंटेंस में वर्ब का क्या रोल होता है। तो सेंटेंस में वर्ब का रोल होता है कि अगर वर्ब ना हो सेंटेंस में तो वो सेंटेंस पूरी तरीके से मीनिंगलेस हो जाती है, उसका किसी भी तरह का कोई मीनिंग नहीं होता है। तो इसलिए वर्ब का बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है किसी भी सेंटेंस में। और ये मैं जो आज बता रही हूँ मतलब बिल्कुल ही बेसिक लेवल है, तो इसको अगर आप लोग जान लेंगे जो कि बिगनर्स हैं, जो कि स्कूल लेवल्स में पढ़ रहे हैं या फिर इंग्लिश बोलना स्टार्ट करेंगे या फिर लिखना स्टार्ट करेंगे, तो ये उनके लिए बहुत ही वैल्यूएबल वीडियो है, इसको ज़रूर पूरा एंड तक देखें। तो क्या है कि वर्ब्स क्या होते हैं, सबसे पहले तो हर एक सेंटेंस में वर्ब का होना जरूरी है। अब देख लेते हैं वर्ब क्या होते हैं। और ये जो वर्ब्स होते हैं ना, ये इसको क्रिया बोलते हैं हिंदी में, है ना। जो हम लोग काम करते हैं मॉर्निंग से लेकर बिल्कुल नाइट तक, जो भी उठना बैठना खाना सोना हंसना रोना, एवरीथिंग जिसमें कि फिजिकल एक्शन हो रहा है, ठीक है। जैसे जंप, लाफ, मेंटल एक्शन, सोचना या फिर ड्रीम। जैसे मेंटल एक्शन में क्या क्या आते हैं, एक तो आते हैं सोचना, हम लोग दिमाग से सोचते हैं, और ड्रीम यानी हम लोग जो सपने वपने देखते हैं, वो सारी चीज़ हमारी मेंटल एक्शन में आ जाती है। और फिजिकल एक्शन में जो भी हम लोग अपने शारीरिक जो भी काम करते हैं सुबह से लेके रात तक का, जैसे इसमें जंप भी शामिल है, हंसना भी है, है ना, ये सारे चीज़ों को हम लोग वर्ब बोलते हैं, ठीक है, जो भी एक्शन हम लोग परफॉर्म करते हैं। यहाँ तक हो गया। तो ये था कि वर्ब क्या होते हैं, वर्ब को हम लोग किस तरीके से, क्या एक्शन होता है वो मेंटली फिजिकली, है ना। अब देख लेंगे कि Main verb क्या होते हैं, उनके इम्पोर्टेंस क्या है Main verb के। Main verb have the main responsibility of creating meaning for sentence. Main verb का ही मेन रिस्पॉन्सिबिलिटी होता है मीनिंग को क्रिएट करने में सेंटेंस में, है ना। Main verb ही मीनिंग को क्रिएट करता है, अगर Main verb ना हो तो फिर किसी भी चीज के का मीनिंग नहीं निकलेगा।
बिल्कुल ही नहीं निकलेगा, ठीक है? तो अब देख लेंगे कि Main verb के बारे में तो हम लोगों ने देख लिया अभी कि क्या होते हैं, एक्शन है, क्या है। अब है ये Helping verb. तो ये Helping verb क्या होता है? Helping verb have different types of responsibility in sentence. जो Helping verb है ना, वो डिफरेंट टाइप्स के रिस्पॉन्सिबिलिटी दिखाती है या फिर डिफरेंट टाइप के रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है Helping verb में। तो they help the main verb, और ये Main verb का हेल्प करती है। अभी जो हम लोग ये Main verb को देखें ना कि Main verb क्या होता है, उसी का ये हेल्प करती है। अगर ये भी ना हो ना सेंटेंस में तो फिर कोई मतलब नहीं है सेंटेंस का। तो अब आगे और थोड़ा डिटेल्स में देख लेंगे। अब यहाँ पर है कि verb, two kinds of verb कौन कौन से हैं, एक है Main verb और एक है Helping verb, ठीक है। Main verb में क्या आता है? Main verb में जैसे हंसना, जंप करना, खाना, खेलना, ये सारा चीज, लाफ, जंप, ईट, प्ले, ये सारा चीज आता है Main verb में, जो कि क्रिया, जो कि कर्म हम लोग डेली लाइफ में करते हैं, रोजाना हम लोग करते हैं, रोजमर्रा की चीजें जो भी होती हैं, जो काम हम लोग अपने हाथ पैरों से करते हैं। और इसमें मेंटल भी आता है कि जो हम लोग दिमाग से सोचते हैं या फिर सपने देखते हैं, वो सारा चीज़ Main verb में आता है। अब देख लेंगे Helping verb में क्या आता है, जो कि सेंटेंस में Main verb का हेल्प करती है, इसलिए इसका नाम भी Helping verb है। तो Helping verb में आता है is, M, are, was, वो, और भी बहुत सारे होते हैं, जैसे हैज, have, और भी बहुत सारे शैल, will, ये सारे चीज़ है Helping verb, जो कि सेंटेंस में Main verb की मदद करता है, जिससे कि एक सेंटेंस क्रिएट होता है और एक मीनिंगफुल सेंटेंस क्रिएट होता है। अब इसका एक एग्जाम्पल देख लेंगे, एग्जाम्पल से और क्लियर मतलब क्लियर हो जाएगा। I go to school every day, जैसे मैं रोज स्कूल जाता हूँ या जाती हूँ। तो ये जो गो है ना, ये गो, ये क्या है? ये Main verb है। जाना मतलब क्या है? क्रिया है कि हम लोग जा रहे हैं, ठीक है। तो ये जाना जो है ये क्रिया है, मतलब ये वर्ब है, Main verb है ये। तो ये सेंटेंस में है तो सेंटेंस का एक मीनिंग भी है कि भाई मैं रोज स्कूल जाती हूँ। अब यहाँ पर है कि अब इसको यही वाला समझाया गया यहाँ पर कि I am going to school, am is the helping verb. तो ये जो एम है ना, ये क्या है? ये है Helping verb. ये क्या था? ये था Main verb, और यहाँ पर एम है Helping verb, जो कि सब्जेक्ट, ये मतलब यहाँ पर सब्जेक्ट अकॉर्डिंग टू सब्जेक्ट लगा, आई लगा है तो इसलिए यहाँ पर एम लगा हुआ है।
Am is the helping verb, going is the main verb. ये जो एम है ना, ये Helping verb है और यहाँ पर जो गोइंग है ये क्या है, ये Main verb है। मतलब यही काम तो हो रहा है ना, गोइंग मतलब स्कूल जाना, तो यही काम तो हो रहा है। और ये जो एम है ये इसका हेल्प कर रहा है बताने में कि भाई कौन स्कूल जा रहा है, ठीक है, कब स्कूल जा रहा है। मतलब ये क्या है, टेंस को बताता है, काल को बताता है कि किस समय स्कूल जा रहा है, रोज जा रहा है, कौन जा रहा है, ये सारे चीजों को ये Helping verb फुलफिल करता है। और कितने जन जा रहे हैं, जैसे सिंगुलर है, प्लूरल है, उस हिसाब से भी हम लोग Helping verb यहाँ पर लगाते हैं, ठीक है। तो अब आगे देखते हैं, यहाँ तक तो हो गया कि हम ये जो गो है, जाना, उठना, बैठना, खाना पीना, ये सारे चीजों को हम लोग Main verb बोलते हैं। और जो भी सब्जेक्ट के बाद लग कर आते हैं, बिल्कुल जस्ट सब्जेक्ट के बाद ही लगते हैं, उन मतलब उसको हम लोग Helping verb होते हैं। और Helping verb Main verb का मदद करता है, हेल्प करता है सेंटेंस को बनाने में। ओके, अब नेक्स्ट देख लेंगे। Main verb express action, what do helping verb do, ठीक है। अब यहाँ पर तो क्लियर हुआ इधर कि भाई Main verb action को बताता है, लेकिन Helping verb क्या करता है, उसका काम क्या है, है ना। तो यहाँ पर अब डिटेल में देखेंगे कि Helping verb का क्या काम है। They help the main verbs to form sentences. मैंने पहले भी कहा है, I told earlier कि ये जो Helping verb है ये Main verb का हेल्प करता है, ठीक है, सेंटेंस को बनाने में, सेंटेंस को फॉर्म करने में। अब एक यहाँ पर एग्जाम्पल भी देख लेंगे, जैसे Mister John is sitting in his garden, ठीक है। तो मिस्टर जो जॉन है वो अपने गार्डन में बैठे हुए हैं या फिर बैठ रहे हैं, ठीक है। अब यहाँ पर क्या है कि ये जो सिटिंग है ना, ये सिटिंग ये क्या है, यही Main verb है। और ये जो इज है ना, इज, ये क्या है, Helping verb है। ये बता रहा है कि मिस्टर जॉन कहाँ और कब बैठ रहे हैं, तो इसीलिए ये चीज is sitting in his garden, वो अपने ही गार्डन में बैठ रहे हैं। इस चीज को क्लियर कर दिया गया है। सिटिंग Main verb है और इज ये जो सब्जेक्ट है इसके बाद जस्ट लगा है और Helping verb का Main verb का हेल्प कर रहा है, राइट। ठीक है, चलो अब आगे देखते हैं। Birds are flying in the sky, ठीक है। अब इसमें क्या बोल रहा है कि बर्ड्स जो चिड़िया है वो आकाश में उड़ रही है, है ना। तो ये कौन से काल को बता रहा है कि अभी कंटिन्यूअसली कोई काम हो रहा है, नाउ जिसको बोलते हैं कि अभी हो रहा है, राइट now continuously हो रहा है, ठीक है। इसको मतलब प्रोग्रेसिव भी बोलते हैं, प्रोग्रेसिव वर्ब ये भी बोला जाता है, टेंस भी बोला जाता है, जो कि कंटिन्यूअस हो रहा है। तो बर्ड्स आकाश में उड़ रही है, तो ये जो आर है ना, बर्ड्स तो सब्जेक्ट है, और ये जो आर है ना, यही है Helping verb, और फ्लाई उड़ना ये हो गया Main verb. तो सब्जेक्ट के जस्ट बाद लग गया Helping verb, और ये Main verb, Main verb का मदद कर रहा है ये Helping verb, और ये बता रहा है कि कौ, कौन सा काम कब हो रहा है और ये काम को करने वाला कितना जन है। जैसे बर्ड्स है ना, तो ये प्लूरल है इसलिए यहाँ पर आर लग गया है ना। अगर यहाँ पर कोई भी सिंगुलर सेंटेंस होता, बहुवचन नहीं होता, एक वचन होता, तो यहाँ पर क्या लग जाता, इज लग जाता है। जैसे ही, शी, किसी एक पर्सन का नाम या इट, ये सारा चीज होता तो यहाँ पर इज लग जाता है ना। और लेकिन यहाँ पर हाँ, अगर यहाँ पर आई होता तो एम लग जाता, यहाँ एम हो जाता। और यहाँ पर जैसे आ, we they you, ये we they you सारा क्या है, प्लूरल है, बहुवचन है। तो आ, ये मतलब या फिर यहाँ पर किसी चीज में अगर एस लग जाए तो भी बहुवचन हो जाता है, तो उसके साथ आर लग जाएगा। तो फिर ये क्या हो गया, आर हो गया Helping verb और फ्लाइंग हो गया Main verb, क्योंकि बर्ड उड़ ही तो रहा है ना, तो उड़ना क्या है, उड़ना है Main verb, ठीक है। और यहाँ पर आईएनजी लगा है तो इसका, इससे ये पता चल रहा है कि ये कंटिन्यू कंटिन्यूअसली प्रोसेस में कोई काम हो रहा है, ठीक है। अभी भी अगर किसी चीज का कंफ्यूजन है और अगर डाउट है तो फिर आगे भी कुछ एग्जांपल्स देख लेते हैं, उससे हो सकता है और क्लियर हो जाए, ठीक है। A main verb tells us about an action. Main verb हम लोग को क्या बताती है, हम लोग को एक्शन के बारे में बताती है। Helping verb क्या करता है, a helping verb tells about the time of the action. जैसे प्रेजेंट में हो रहा है या पास्ट में हुआ है, ये सारे चीज़ों का इंफॉर्मेशन हमको Helping verb से ही मिलता है। जैसे is M R और I N G लगा तो क्या हो जाएगा, कंटिन्यूअस फॉर्म में हो जाएगा कि कोई काम अभी हो रहा है। और पास्ट में वही चीज़ वॉज और वर में हो जाएगा तो उससे पता चल जाएगा कि कोई चीज़ पास्ट में हुआ है, ठीक है। और ये Main verb का हेल्प भी करती है इस चीज़ को बताने में, ठीक है। अब ये बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट होता है जो Helping verb है, कैसे, a sentence may be meaningless without the helping verb. जो सेंटेंस होता है ना, Helping verb अगर ना हो उसमें तो फिर वो मीनिंगलेस होता है, कोई मतलब नहीं होता उस सेंटेंस का। तो इसीलिए Helping verb का होना बहुत ज़रूरी है। Helping verb बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट भी है सेंटेंस को फुलफिल करने के लिए। जिस तरह से Main verb इम्पोर्टेंट है उसी तरह से Helping verb भी इम्पोर्टेंट है। मतलब those are important to use the verb form of the sentence. Okay, तो अब नेक्स्ट देख लेंगे।
अब इसमें एग्ज़ाम्पल देख लेंगे। ये जो एग्ज़ाम्पल है, इससे और ज़्यादा क्लियर होगा टॉपिक कि हम लोग किस टॉपिक पे और मतलब किस टॉपिक में क्या, कहाँ पर क्या यूज़ करेंगे और कौन सा अगर नहीं यूज़ करेंगे तो मीनिंगलेस हो जाता है। जैसे आई पेंटिंग अ पिक्चर है ना? अब आई पेंटिंग अ पिक्चर ये कुछ समझ नहीं आ रहा है इसमें मतलब कौन कर रहा है, क्या कर रहा है, कुछ समझ नहीं आ रही है, फिर कौन से काल में ये चीज़ हो रहा है। ठीक है तो ये क्या है, ये रॉन्ग है क्योंकि इसमें कोई भी Helping verb नहीं है जो कि Main verb का मदद करेगा या फिर काल के बारे में बताएगा कि कौन से टाइम में हो रहा है, प्रेजेंट में हो रहा है, पास्ट में हो रहा है, क्योंकि आई के बाद कोई भी Helping verb नहीं है, इसलिए ये स्टेटमेंट क्या है, ये सेंटेंस क्या है, बिल्कुल एब्सोल्युटली रॉन्ग है। अब इसके बाद क्या है, I am painting a picture ना। अब ये वाला देखो, ये बिल्कुल सही है क्योंकि इसमें एम है और बता रहा है कि मैंने अभी अभी एक पिक्चर को पेंट किया है। मतलब ये क्या बता रहा है, कंटिन्यूअसली फॉर्म को बता रहा है कि कोई चीज है ना, मतलब हैपनिंग now, अभी हो रहा है कोई भी चीज, ठीक है। तो ये ये उसी चीज को बता रहा है, तो इसलिए ये करेक्ट है और ये रॉन्ग है क्योंकि इसमें कोई Helping verb नहीं है, ठीक है। Helping verbs are also called auxiliary verb, तो ऑक्सिलरी वर्ब भी बोलते हैं इसको, Helping verb को, है ना, ऑक्सिलरी वर्ब भी बोला जाता है इसको। अब यहाँ पर एक और एग्जांपल ले लेते हैं जिससे बिल्कुल भी क्लियर होगा कि कौन सा Main verb है, कौन सा ऑक्सिलरी वर्ब है, Main verb है या फिर Helping verb या फिर ऑक्सिलरी वर्ब, है ना। तो we play football every day, हम लोग रोज फुटबॉल खेलते हैं। ये तो ये जो प्ले है ना, ये क्या है, ये वर्ब है, तो ये Main verb है क्योंकि खेलने का काम हो रहा है ना, तो ये we play football every day, हम लोग रोज फुटबॉल खेलते हैं, ठीक है। तो ये कौन से टेंस का है, ये है सिंपल प्रेजेंट टेंस का, जो कि रूटीन बता रहा है, एवरी डे कोई काम रोज होता है, हैबिचुअल है, ठीक है। अब यहाँ पर एक और देख लेते हैं, we are playing football now. अब यहाँ पर ये जो आर है ना, यही तो Helping verb है और जो बता रहा है कि हम लोग अब भी फुटबॉल खेल रहे हैं, now, now यानी अभी खेल रहे हैं, तो ये कंटिन्यूअसली फॉर्म में है, जो कि यहाँ आर Helping verb यानी ये काल को बता रहा है कि किस समय का ये खेला जा रहा है फुटबॉल, तो ये प्रेजेंट में खेला जा रहा है और उसी समय खेला जा रहा है। और ये we play football every day, ये Main verb है, ये यहाँ बोला जा रहा है कि भाई हम लोग रोज ही फुटबॉल खेलते हैं, है ना। तो इसमें भी समझ में आ रहा है कि हम लोग कब, तो ये बता रहा है कि रोज, तो यहाँ पर इसलिए Main verb use किए हुए हैं। तो बस आज के लिए इतना ही। अगर वीडियो अच्छी लगती है तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर करें। Bye and take care of yourself.